असलावलीकुम दोस्तों आपको फिर्शन में स्वागत करता हूँ आपके अपने यूटूब चैनल चॉब गाइट सॉलूशन यूटूब चैनल पर तो साथ ही आज की वीडियो में कतर में यदि आप अभी रहते हो कतर जाने वाले हो कतर से वापस आ रहे हो तो भाईयों मुखालफा लगा है किसी तरह का जुरुमाना लगा है तो अनलाइन खुद से कैसे चेक कर पाऊगे इस वीडियो में आपको बताऊंगा बस आपकी कतर आईडी की जरुत होगी आपको आपको एक आईडी बनानी पड़ेगी उसके बाद बहुत ही आसान तरीके से खुद से ही आप अपनी फाइन वगेरा को मुखालफा वगेरा को वो जुर्माना वगेरा को सभी चीजों को आप चेक कर पाऊगे बहुत ओप किसी लैप टॉक इसी कंप्यूटर भी ज़रती पस मोबाईल मीधी दोस्तों चेक कर पाऊगे तो ये वीडियो जो होगा दोस्तों काफी किसी related कोई भी country के related मुझे comment करके पूछे मैं को सब्सक्राइब आप लोग का सवालों का जवाब देने के लिए तो चलिए दोस्तों मैं ले चलता हूं आपको mobile के स्विक्टर बताता हूं कैसे मुखालफा जुर्माना को find को आप चेक कर सकते हो तो सातियों उसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा Google में Chrome browser को आपको open करने के बाद आपको वहापे search करना है Qatar Public Prosecution सातियों Qatar Public Prosecution आपको यहापे search करने बाद इस तरह से आपके सामने page open होके आ जाएगा तो Qatar Public Prosecution लिखा हो होम पेज इस पर आपको simply क्लिक करना है इस पर दोस्तों जैसे आप क्लिक कर दोगे तो आपके सामने एक page खुल कर आ जाएगा तो सातियों जैसे आप क्लिक करोगे जैसे कि मैंने आपको बताया तो आपके सामने कुछ इस तरह का interface खुल कर आएगा जिसमें लिखा हो रहेगा Qatar Public Prosecution यह दोस्तों official page है यह home page भी से आप कह सकते हैं इस पर दोस्तों क्लिक करने कवाद हैब आपको simply क्लिक करना है नीचे आपको же scroll down करना है नीचे श्कॉल डौन करोगे तो आपके सामने एक वहा पर आपको option मिलेगा अवर service के नीचे लिखा हुआ और public service तो दोस्तों public service मेंдो सिंप्लिक क्लिक कर देना है Public Service पर जैसे क्लिक करोगे साथियों आपके सामने एक page खुल कर आ जागा जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है private organization, government organization तो आपको private organization में क्लिक करोगे तो आपसे यहाँ पर कतर ID मांगी जाएगी आपसे यहाँ पर password मांगा जाएगा यानि इसमें साथियों सबसे पहले ID बनानी पड़ती भाईयों यदि आपको ID बनानी नहीं आती है तो मुझे comment करें पूछेगा मैं आपको ID बनाना भी सिखा दूँगा लएदि 10 लोगों का comment आता तो मैं आपको बता दूँगा तो यहाँ पर आपको कतर की ID डालनी पड़ेगी और नीचे आप password डालना पड़ेगा दोस्तों यदि निव यूजर हो तो आपको यहाँ पर नया ID बनाना पड़ेगा यदि आप password भूल गया हो तो forgot your password करके यहाँ पर आपको यहाँ पर क्लिक करके देना पड़ेगा तो यदि आपको सारा कुछ याद है Qatar ID भी और password भी तो आपको ये सारी चीज़े डाल के आपको इंटर पे क्लिक करना है इंटर पे क्लिक करो जैसे ही करोगे आपके सामने इस तरह का पेज खुल कर आ जाएगा आपके सामने आ जाएगा तो नीचे जब फ्रोटन करोगे साथसी क्लिक करने के बार तो आप पे जिस तरह का फाइन वगाडहा होगा चाहा वो पुलिस फाइन हो या ट्राइफिक फाइन हो किसी तरह का फाइनों दोस्टोओ आपके सामने पूरी डिटेल लिखी भी आ जाएगी यहां पर फाइन वगएरों को आसानी से आप चेक कर सकते हो तो इस तरह से दोस्तों यह दिया आप चेक करना चाहो तो चेक कर सकते हो बिल्कुल अपने मोबाइल पर इस तो उम्मीद करते हो वीडियो आपको अच्छी यो मिलते दोस्तों नेक्स्ट टूडियो पर